जो पुराने लोग सिर्फ वादा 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 किए हैं, अभी तक कुछ काम नहीं हुआ है। दिल्ली पहुंचने सबसे पहले Jehanabad में ज्यादा से ज्यादा संख्या में रोजगार दिया जाएगा, क्योंकि हमने किया है, उसके बाद हम वोट मांगने आ रहे हैं। उन लोगों ने सिर्फ ऊंची दुकान फीकी पकवान का काम किया।
तो दीपक जी को जीतने में कहीं कोई कठिनाई नहीं है। विश्वकर्मा समाज में जागृति हो और समाज यूनाइट हो। समाज यूनाइट होगा तभी लोग एकत्रित होंगे, तभी हमारा संगठन और हमारे समाज के लोग आगे बढ़ पाएंगे। और हमारे दीपक जी को जो दीपक की तरह जलते रहेंगे, आप लोगों को उम्मीद पर खरा उतरेंगे। Jehanabad के लिए एक नया दीपक तैयार करें, क्योंकि जितने भी पुराने लोग थे वो सिर्फ वादा ही करते आ रहे हैं। तो जब तक हम अपने बेटे को, अपने भाई को, अपने परिवार को जिता के,
नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है live cities. देखिए, live cities की चुनावी यात्रा इस वक्त Jehanabad में मौजूद है और आपको मालूम है कि Jehanabad इस वक्त हाई प्रोफाइल सीट बना हुआ है। और देखिए, बड़ी खबर इस वक्त Jehanabad से आ रही है। जागरूक जनता पार्टी के प्रत्याशी दीपक शर्मा ने अभी अभी Jehanabad में बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और आपको बता दें कि इस पीसी में शामिल होने के लिए यहाँ खुद पहुंचे थे भारतीय विश्वकर्मा महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकुल आनंद भी। तो सबसे पहले देखिए कि आप इस पीसी में क्या कुछ खास हुआ है।
चुनाव बहुत नजदीक है और पूरे Jehanabad में हर जगह दीपक की चर्चा है। चाहे हर जगह, जैसे हमने राधा स्वामी संगठन में रह करके जो काम किया है, ना किसी जाति धर्म कुछ नहीं पूछकर सारे लोग को जो है हमने लाभ दिया है। उसी तरह पूरे Jehanabad में, Jehanabad पूरा सपोर्ट में है, फुल सपोर्ट में है, हर जगह दीपक की चर्चा हो रही है। तो इस Jehanabad का पूरा समर्थन मिल रहा है और इसमें जो है आप लोग जितने भी और भी लोग हैं जो सपोर्ट में है, खुल करके जो 1 तारीख को जो है दीपक को चुनेंगे।
चुनाव जीतने पर क्या प्राथमिकता?
चुनाव जीतने पे सबसे पहले प्राथमिकता जो यहाँ की समस्याएं हैं, जो पुराने लोग सिर्फ वादा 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 किए हैं, अभी तक कुछ काम नहीं हुआ है, सबसे पहले प्राथमिकता वही है। रोजगार, संगठन में रहकर रोजगार हम लोगों ने दिया है, लेकिन दिल्ली पहुंचने सबसे पहले Jehanabad में ज्यादा से ज्यादा संख्या में रोजगार दिया जाएगा। महिलाओं को भी रोजगार देंगे हम लोग। शिक्षा की जो व्यवस्था यहाँ पे जो है उसको और बेहतर करेंगे। अभी शिक्षा व्यवस्था ठीक नहीं है, स्वास्थ्य की व्यवस्था हर दिन आप देखते हैं, उसको भी हम लोग सबसे पहले प्राथमिकता देकर काम कर रहे हैं सबसे ऊपर जी, क्योंकि हमने किया है, उसके बाद हम वोट मांगने आ रहे हैं। उन लोगों ने सिर्फ ऊंची दुकान फीकी पकवान का काम किया है, सिर्फ वादा किया है और आज तक कुछ नहीं किया है। अब दोनों जो बुजुर्ग लोग हैं उनको अब आराम करने का समय आ गया, इसलिए Jehanabad में युवा ही आ रहा है।
और Jehanabad की जनता की तरफ से पहले ही इनको हम लोग जीत का सेहरा पहले ही पहना दे रहे हैं।
भारतीय विश्वकर्मा महासंघ Jehanabad का बेटा विश्वकर्मा पुत्र दीपक जी को दीपक की तरह जलते रहें, उसके लिए Jehanabad की जनता से, विश्वकर्मा समाज से, अति पिछड़ा समाज से, वैश्य समाज से हम लोग आग्रह करने आए हैं कि दीपक शर्मा जी को जिताकर, अपना ज्यादा से ज्यादा मत देकर जिताकर इनको सांसद भेजा जाए, क्योंकि नए युवा हैं, नए समय की उम्मीद हैं और हमारा विश्वकर्मा समाज का आबादी 8.5% है। उस हिसाब से पूरे Jehanabad क्षेत्र में 2,17,000 विश्वकर्मा समाज का वोट है और अति पिछड़ी जातियों को ले लें, वैश्य समाज को ले लें, तो दीपक जी को जीतने में कहीं कोई कठिनाई नहीं है। आप Jehanabad के तमाम बंधुओं से, विश्वकर्मा बंधुओं से, अति पिछड़ा समाज से और वैश्य समाज से और Jehanabad के तमाम लोगों से आग्रह करते हैं कि दीपक जी को जिताने का काम किया जाए। यहाँ पर जितने भी लोग उपस्थित हैं, आज यहाँ के बाद हमारे पूरा का पूरा टीम Jehanabad जिला में घूम घूम कर इनके लिए वोट मांगने का काम पिछले लंबे अरसे से कर रहा है और करता रहेगा। हम लोग किसी भी कीमत पर चाह रहे हैं कि विश्वकर्मा समाज में जागृति हो और समाज यूनाइट हो। समाज यूनाइट होगा तभी लोग एकत्रित होंगे, तभी हमारा संगठन और हमारे समाज के लोग आगे बढ़ पाएंगे। आज आजादी के सैकड़ों साल बाद भी विश्वकर्मा समाज और छोटी छोटी जातियां जिनकी गिनती नहीं की जाती है, वोट तो हम लोग बहुत तगड़े रूप में देते हैं। अगर घर में 10 वोट है तो हम लोग कोशिश करते हैं कि 10 से 10 वोट गिरा दी जाए। कुछ ऐसे भी समाज के लोग हैं जो वोट सिर्फ हल्ला करते हैं, वोट देने की बारी आती है तो घर में सोए रह जाते हैं। उनकी चर्चाएं तो आप लोग हमेशा अक्सर करते हैं। जहां तक मीडिया बंधुओं से मेरा कहना है कि जिस तरीके से भूमिहार की चर्चा की जाती है, राजपूत के वोट की चर्चा की जाती है, यादवों की वोट की चर्चा की जाती है, उसी तरह विश्वकर्मा समाज के वोट की भी चर्चा करें, क्योंकि 8.5% वोट जिसके पास है उसकी चर्चा ही नहीं आप लोग करते हैं। और आप लोगों से आग्रह है कि विश्वकर्मा समाज की चर्चा कर विश्वकर्मा समाज को भी आगे बढ़ाने का काम करें और हमारे दीपक जी को, जो दीपक की तरह जलते रहेंगे, आप लोगों को उम्मीद पर खरा उतरेंगे। इसलिए मैं चाहता हूं कि Jehanabad की जनता इनको विजयी बनाए और हर हाल में इनको जिताने के लिए हम लोग पूरा का पूरा विश्वकर्मा समाज, अति पिछड़ा समाज, वैश्य समाज और तमाम जातियों से मैं आग्रह करता हूं। और आप सब लोगों का से मंथन ले, आप सब लोगों से बंद लेके इनको जीत का सेहरा हम लोग पहनाएंगे।
मुकुल जी, सबसे पहले तो हम जानना चाहेंगे कि अपने समर्थकों के साथ आप दीपक शर्मा की पीसी में पहुंच गए, कोई खास वजह?
दीपक शर्मा विश्वकर्मा पुत्र हैं, हमारे समाज के बेटे हैं, हमारे भाई हैं और Jehanabad के तमाम विश्वकर्मा बंधुओं से, अति पिछड़ी जाति के लोगों से, वैश्य समाज से आग्रह करने आए हैं कि दीपक शर्मा को जिताकर Jehanabad के लिए एक नया दीपक तैयार करें, क्योंकि जितने भी पुराने लोग थे वो सिर्फ वादा ही करते आ रहे हैं और हमारा समाज का बेटा अगर जीत कर जाएगा तो समाज की बात करेगा, गरीब गुरुओं की बात करेगा। इसलिए दीपक जी को जिताने के लिए Jehanabad की जनता से आग्रह करने आए हैं, विश्वकर्मा समाज से आग्रह करने आए हैं। आप यहाँ देख रहे होंगे कि पूरे बिहार से विश्वकर्मा समाज के लोग यहाँ आए हैं दीपक शर्मा को जिताने के लिए और गांव-गांव जाकर इनके लिए वोट मांग रहे हैं, इनका प्रचार प्रसार कर।
Jehanabad में विश्वकर्मा समाज की कितनी आबादी?
2,17,000 आबादी है।
2,17,000 आबादी है। आपके कहने पर दीपक शर्मा को वोट देंगे, लगता है आपको मुकुल जी?
आजादी से 76 वर्षों तक आज तक हम लोग दूसरों को वोट देते रहे, उसके बदले में हमें क्या मिला?
जी हाँ, विकास मिला
आज तक हमारा कुछ नहीं मिला। हमारा एक एमपी नहीं है, हमारा एक एमएलए नहीं है।
जी।
हमारे लिए, हमारे विश्वकर्मा समाज में जितना भी काम धंधा था सारा का सारा कॉर्पोरेट घरानों के पास चला गया। आज समाज की स्थिति ये है कि हमारे समाज के 99% लोग गरीबी के नीचे हैं, तो आखिर उनको ले जाने के लिए हर ताले की कुंजी है कहाँ है? संसद भवन है या विधानसभा है? तो जब तक हम अपने बेटे को, अपने भाई को, अपने परिवार को जिता के संसद नहीं बनाएंगे, संसद भवन नहीं भेजेंगे, तो इस समाज की आवाज कौन उठाएगा?
पहलवान बहुत है मैदान में, चंदेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी हैं, Surendra Yadav हैं, अरुण कुमार हैं, आशुतोष कुमार हैं। क्या होगा दीपक शर्मा का?
चंद्रवंशी जी पिछले 5 साल में कितने बार अपने क्षेत्र में आए हैं और कितने लोगों का काम किया है? बात रही Surendra Yadav की, तो Surendra Yadav का तो एक अपना ही रंग है, वो अपने हिसाब से चल रहे हैं, लेकिन हमको उन लोगों से क्या मतलब है?
Surendra Yadav की? हाँ, अरुण कुमार और आशुतोष कुमार को तो भूल ही गए।
हमको इन लोगों से कोई मतलब नहीं है। मुझे सिर्फ मतलब ये है कि हम अपने समाज के बेटा, हम अपने भाई को जिताने के लिए पूरा का पूरा बिहार का विश्वकर्मा समाज एकजुट होकर यहाँ आकर कैंप करेंगे और इनको जिताने के लिए दिन रात प्रयास करेंगे।
जी, यानी कि विश्वकर्मा समाज ने खेल कर दिया है Jehanabad में। क्या कहिएगा दीपक जी?
जितने भी हमारे समाज के लोग हैं, अति पिछड़ी जातियां हैं, वैश्य समाज है, ऐसा नहीं सभी समाज से मुझे समर्थन मिल रहा है, क्योंकि हमने जो काम किया है उन्होंने मतलब एक पद पे रह के भी नहीं किया है। आप जो बोल रहे थे धुरंधर है, कोई धुरंधर नहीं है। जनता को क्या चाहिए? उनकी समस्या सुनने वाला चाहिए, उनका समाधान करने वाला चाहिए, उनके सुख दुख में काम करने वाला चाहिए। तो वो हम काम,
दीपक शर्मा सबसे अलग कैसे है?
क्योंकि
सब तो यही कहते हैं।
वो काम हम 2016-17 से Jehanabad में कर रहे हैं।
अच्छा,
बचपन हमने Jehanabad में बिताया है, पढ़ाई लिखाई की। आज भी दुख दर्द तकलीफ होता है कि हमारे साथ में पढ़ने वाले युवा साथी आज भी बेरोजगार हैं। उनके लिए कौन जिम्मेदार है, उनके लिए कौन आवाज उठाएगा? इसलिए जो है Jehanabad में दीपक को आना पड़ा है।
दीपक को आना पड़ा है, यानी कि अब तो विश्वकर्मा समाज ने भी खुला समर्थन दे दिया है।
जी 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 जी, खुला समर्थन मिला है और भी सारे समाज से फुल समर्थन मिल रहा है, क्योंकि हमने जो किया है उसके बाद हम मांगने आ रहे हैं।
हाँ हाँ, तो सुना आपने कि यहाँ पर बड़ी पीसी अभी अभी हुई है और आपने देखा है कि विश्वकर्मा समाज ने दीपक शर्मा का समर्थन कर दिया है, यानी कि अब लालू और नीतीश की टेंशन और भी ज्यादा बढ़ गई है। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा live cities. बहुत शुक्रिया।